Hello, good evening to all of you. आप सभी का SHANTINIKETAN क्लासेस में स्वागत है। In this lecture we will discuss about equipotential surface. आप टॉपिक देख रहे होंगे कि इस लेक्चर्स में हम लोग देखेंगे Equipotential surface के बारे में। This lecture is important for those students who are preparing for class 12th as well as NEET aspirant, यानी नीट प्रिपरेशन स्टूडेंट्स के लिए भी this is very very important. तो ये लेक्चर्स जो है थियोरेटिकल बेस्ड लेक्चर है, लेकिन इसका जो कुछ प्रॉपर्टीज आने वाला है which is very very important. ठीक है, तो हम लोग इसको कंटिन्यू करते हैं। इसमें सबसे पहले देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, Equipotential surface. नेम से ही क्लियर होता है, इक्वी मतलब सेम और पोटेंशियल तो समझ ही रहे हैं, यानी कि इक्वी वैसा सरफेस जिस पे पोटेंशियल क्या होगा स्टूडेंट्स, हमेशा सेम होगा। अब जैसे यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पे क्या सरफेस भी बना रखा है, एक स्फेरिकल सरफेस यहाँ पे बना रखा है। तो सबसे पहले देखिए definition, equipotential surface is that surface which have same potential at every point. यानी कि एवरी पॉइंट पे Equipotential surface पे आपका पोटेंशियल क्या होगा स्टूडेंट्स, सेम होगा। तो जैसे देखिए यहाँ पे हमने एक क्या ले लिया स्टूडेंट्स, कॉन्सेंट्रिक स्फीयर ले लिया। कॉन्सेंट्रिक इन द सेंस कि दो यहाँ पे दिख रहा है स्फीयर, एक यहाँ पे फिर एक इस यहाँ पे, जिसमें बीच में क्या है पॉजिटिव चार्ज सेंटर पे, और ये आर इसका रेडियस हो गया ईच पॉइंट से। रेडियस सबके लिए देखिए सो अगर इसके लिए भी देखें तो रेडियस सेम है, चाहे इस भी Equipotential surface के लिए देखें तो रेडियस का वैल्यू सेम है। तो देखिए यहाँ पे लिख दिया है Equipotential surface ये भी है और ये दोनों है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि concentric sphere is equipotential surface having single point charge at the centre. यानी कॉन्सेंट्रिक स्फीयर का एवरी पॉइंट, जैसे यहाँ पे देखिए इस पॉइंट्स पे देखिए चाहे इस पॉइंट्स पे देखिए, किसी भी पॉइंट्स पे देखिएगा तो पोटेंशियल क्या होगा इसमें सेम होगा। और यहाँ पे देखिए रेडियस भी सेम है। तो सबसे पहले इस पॉइंट चार्ज के लिए पोटेंशियल का वैल्यू क्या होता है, तो देखिए for point charge V is equals to K Q by R, जिसमें के हमारा क्या है electric constant in air slash vacuum के लिए, ठीक है, और क्यू चार्ज है और आर इसका रेडियस तो समझ ही रहे हैं सर, ठीक है। उसके बाद क्या कहा गया कि सब जगह आर का वैल्यू सेम है, यानी कि देखिए radius is same for all point so all have same potential. तो यानी कि किस इसी भी पॉइंट्स पे इस Equipotential के सरफेस पे रेडियस जब सेम है तो वहां पे पोटेंशियल भी क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट इसका दूसरा भी एग्जांपल हम लोगों ने देख रखा है। देखिए यहाँ पे दूसरा एग्जांपल आपके लिए बना के रखे हुए हैं। एक क्या बना है, यहाँ पे एक आपका, अ, अ, सिलेंड्रिकल शेप दिख रहा होगा, कॉन्सेंट्रिक सिलेंड्रिकल शेप। तो यहाँ पे भी देखिए कॉन्सेंट्रिक सिलेंडर इज Equipotential, यानी कॉन्सेंट्रिक सिलेंडर भी Equipotential है, having linear charge at the axis. Linear charge in the sense देखिए सेंस ये वाला लाइन पे, इस सब पे देखिए पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज है, इधर भी आर डिस्टेंस, इधर भी आर डिस्टेंस, सब पे डिस्टेंस क्या है सेम है, यानी कि अब रेडियस का वैल्यू सेम हो जाएगा तो पोटेंशियल इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग क्या होगा, वो भी सेम हो जाएगा। ऐसे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल भी हम लोग लेकर के इसको देख सकते हैं, जैसे प्लेन सरफेस के लिए भी आप देख सकते हैं। देखिए सर, लेट सपोज एक प्लेन सरफेस है इस तरीके से, इस पे भी इक्विपोटेंशियल देखते हैं। देखिए अब यहाँ से क्या एक लाइन यहाँ ले लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हमने क्या ले लिया, एक यहाँ पे लाइन, इसके पैरेलल ये एज इट इज इस तरीके से देखिए एक यहाँ पे और यही लाइन यहाँ से निकल जाएगा आगे की तरफ, आगे की तरफ। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे भी देखिए हर एक प्लेन पे प्लेन सरफेस जो लिए हैं इस सब पे क्या होगा स्टूडेंट्स, ये सब पे पोटेंशियल क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो ये, ये भी this is also example of equipotential surface. Next इसका टॉपिक है प्रॉपर्टीज ऑफ Equipotential surface. तो सबसे पहले ये प्रॉपर्टीज ऑफ Equipotential surface ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि उसमें हम लोग ये भी देख लेंगे, उस पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे कि क्या Equipotential surface पे वर्क डन का वैल्यू क्या होता है और सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। उसको एक बार हम क्या करते हैं यहाँ पे लिख देते हैं सर, फिर उसके बाद हम लोग उसको एक बार देख लेंगे, ठीक है। तो पहले अब हम लोग देख लेंगे students properties of equipotential surface क्या होता है। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे सबसे पहला यहाँ पे हमने लिख दिया है, चीज़ें को समझाने में थोड़ा आसानी हो जाएगा, लेक्चर भी लेंदी नहीं होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए स्टूडेंट्स लिखा क्या है कि let two point on equipotential surface P Q, यानी कि अगर Equipotential surface यहाँ पे हमने ले लिया है स्टूडेंट्स और यहाँ पे दो पॉइंट्स कंसीडर किया पी और क्यू, तो Equipotential surface है तो VP is equals to V Q, यानी कि उसका पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा, यानी VP is equals to V Q, correct है। अब इसके बाद देखिए सो पोटेंशियल डिफरेंस, यानी कि VP is equals to V Q है, तो आप पोटेंशियल डिफरेंस जब देखिएगा तो दोनों का पोटेंशियल सेम है, तो दोनों को माइनस कीजिएगा तो किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। यानी पोटेंशियल का डिफरेंस Equipotential surface पे जीरो के बराबर होता है। ये पहला पॉइंट हो गया प्रॉपर्टीज का। दूसरा पॉइंट इसमें देखते हैं which is very very important, क्या कह रहा है कि no work is done on moving a charge on equipotential surface, यानी कि कोई भी वर्क डन नहीं होगा Equipotential surface पे जब चार्ज मूव कर रहा होगा। यानी कहने का मतलब यह है सो वी नो दैट कि यहाँ पे हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं, work is equals to change in potential into Q, यानी change in dV is into Q, ठीक है। पढ़े हुए थे स्टूडेंट्स पोटेंशियल डिफरेंस के लेक्चर में। तो अब डीवी का मतलब ये हो गया कि इसको हम क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ से VP minus V Q into Q, ये, ये हमारा चार्ज हो गया क्यू एसेंस। तो देखिए एसेंस, अब यहाँ पे we know that equipotential surface के लिए वीपी किसके बराबर है एसेंस, वीक्यू के। तब ज-, जब दोनों ही आपस में इक्वल हो जाएंगे तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो, और वर्क यहाँ से क्या निकल के आएगा essence, work is equal to zero. तो this point is very important, no work is done on moving a charge particle on equipotential surface, ठीक है। अब इसमें दो प्रॉपर्टीज तो हम लोग देख लिए सुन, तो इसका तीसरा प्रॉपर्टीज है, दिस इज आल्सो इंपॉर्टेंट, कि electric field is always normal या उसी को perpendicular throughout the any point on equipotential surface. यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड का जो हम लोग वैल्यू यहाँ देखे हैं, देखिए सुन, इस डायग्राम में एक बार देख लीजिए कि यहाँ पे जो हम लोग वैल्यू देखे हैं कि इस सेंटर से कोई भी लाइन अगर आप यहाँ पे खींचते हैं तो इस सरफेस पे क्या होगा, वो नॉर्मल होगा, यानी कि परपेंडिकुलर होगा। किसी भी पॉइंट्स पे आप खींच लीजिएगा। वैसे भी ये प्रॉपर्टीज है किसका, सर्कल का या स्फीयर का। तो ये Equipotential surface है तो सब जगह क्या हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा। अब सब जगह नॉर्मल होगा तो एक फॉर्मूला इसमें हम लोग जानते हैं स्टूडेंट्स कि माइनस, जैसे <clears throat> एक Equipotential surface में इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ रिलेशन होता है कि dV is equals to minus E into D R, ठीक है। क्या होता है students, dV is equals to minus का E vector dot D R, ये होता है सर। ये इसको नेक्स्ट लेक्चर में प्रूफ करेंगे, अभी के लिए बस इतना समझ लीजिए सर कि एक्चुअली इसको हम लोग जो प्रूफ करेंगे वो यहाँ साइड में लिख देते हैं कि ई जो होता है वो equals to minus D V by D R के बराबर। नेक्स्ट लेक्चर में इसको प्रूफ करेंगे, अभी के लिए इसको समझ लीजिए। तो यहाँ से हम लोग अगर डी वी निकालेंगे तो इधर भेज दिए तो क्या हो गया sir, minus E vector dot D R. अब डॉट प्रोडक्ट है वेक्टर का है सर, तो डॉट प्रोडक्ट है तो we can written as minus E D R cos theta, ठीक है सर, ये लिख सकते हैं। अब डीवी Equipotential surface के लिए जब हम लोग बातें करेंगे तो ये डीवी का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा, इस चेंज इन पोटेंशियल जीरो के बराबर हो जाएगा। तो इसी को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, माइनस का इधर करके लिख देते हैं, माइनस का E D R cos theta is equals to zero. तो देखिएगा सर यहाँ पे बचा क्या, ई और डी आर को हम इधर भेज दें तो ये जीरो के बराबर, माइनस बी इधर भेज देते हैं तो पूरा जीरो के बराबर हो जाएगा, यानी कि कॉस थीटा जो है वो किसके बराबर हो गया, जीरो के। और कॉस थीटा इसमें जीरो के बराबर हो, होगा तो यहाँ से थीटा क्या, और कॉस देखिए कॉस 90 का जो वैल्यू होता है वो किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर होता है। तो हम इसके जगह पे क्या लिख सकते हैं, this is also equals to cos 90, 90 degree, ठीक है। और यहाँ पे कॉस थीटा, अब cos theta is equals to cos 90 degree यानी theta is equals to 90 degree. This is very very important. तो इससे क्या निकल के आ गया सर कि इस कंडीशन में हम लोग ये प्रूफ कर लिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा वो ऑलवेज नॉर्मल या perpendicular throughout the any point on the equipotential surface. तो दिस पॉइंट इज क्लियर।
ठीक है। नाउ एसेंस ये, ये थर्ड पॉइंट तो देख ही लिए एसेंस, तीसरा देख लिए, चौथा देखते हैं एसेंस। चौथा पॉइंट क्या कह रहा है कि equipotential surface do not bisect या इंटरसेक्ट टू ईच अदर, यानी Equipotential surface जो होता है वो एक दूसरे को कभी भी जो है बाइसेक्ट यानी उसको क्या इंटरसेक्ट नहीं करती है। अगर वो इंटरसेक्ट करेगी तो क्या होगा, इंटरसेक्ट करेगी तो एक ही पॉइंट्स का इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन अलग-अलग हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हमने लिखा हुआ है if they bisect at any point then there will be two direction of electric field, यानी कि वो जब बाइसेक्ट करेगी तो उसको दो गो डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड का आएगा, टू डायरेक्शन आएगा एक ही पॉइंट्स का, और विच इज नॉट पॉसिबल। जैसे देखिए सुन यहाँ पे, यहाँ पे सुन देखिए तो देखिए यहाँ पे बनाते हैं, थोड़ा समझ लीजिएगा सुन, इस तरीके से, इस तरीके से देखिए दिखाई दे रहा, हाँ ठीक है। अब देखिए इस पॉइंट्स पे क्या हुआ कि इस पॉइंट्स का इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे इस तरीके से हम लोग इसमें कर देते हैं, इस तरीके से देखिए इस पॉइंट्स का इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इधर भी दिखाया, मान लीजिए दिस इज इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन वन है, यानी कि ये ई वन हो गया, ठीक है, और एक और इसी पॉइंट्स का इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इधर भी हो गया, this is E two, E two, ठीक है, इस फील्ड का। तो देखिए ये वन और ये टू, अब ये सेम इस पॉइंट्स का जो यहाँ पे देख रहे होइएगा, इस पॉइंट का दो जो है डायरेक्शन दिखा रहा है। क्या ये पॉसिबल है? सेम पॉइंट्स का दो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन हो सकता है? This is not possible. तो ये चौथा पॉइंट ये आपका काफी इंपॉर्टेंट है, this is also very very important. तो इस तरीके से हम लोग ये देख लिए कि what is electric, uh, equipotential surface and its properties. ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। सुन मिलते हैं सुन नेक्स्ट लेक्चर वीडियो में। अभी के लिए सुन, अ, जैसे जो सीरीज चल रहा है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, अ, पोटेंशियल यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का दूसरा चैप्टर है, ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और कैपेसिटेंस का है। मिलते हैं सुन नेक्स्ट लेक्चर वीडियो में, तब तक के लिए इसको एंजॉय कीजिए सुन। Tata bye bye, see you.